Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका abc academy पर। फ्रेंड्स देखिए, आज के इस क्लास में आप 67th bpsc और Cdpo के लिए टॉप 30 क्वेश्चन देख रहे हो। आइए देखते हैं आज का सबसे पहला सवाल। ब्रिटिश साम्राज्यवाद के दौरान भारत का आर्थिक अपवाह का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, दादा भाई नौरोजी। इनके बारे में पहले भी काफ़ी कुछ बताया गया था, ये समझ लीजिए। दादा भाई नौरोजी जो हैं वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सेकेंड अध्यक्ष 1886 में रहे थे। उन्हें भारत का वयोवृद्ध, वयोवृद्ध पुरुष के नाम से भी जाना जाता है और अठारह सौ बिरानवे से लेकर छियानवे, अ, पंचानवे ईस्वी तक, अठारह सौ बिरानवे से पंचानवे ईस्वी तक वे ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्य भी रह चुके थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की मांग को स्वीकार कर लिया गया? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, 1916 के लखनऊ अधिवेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कांग्रेस की समिति में निम्न में से कौन है जो नहीं थे बताना है। देखिए, मदन मोहन मालवीय, मदन मोहन मालवीय जो हैं जांच समिति के अध्यक्ष थे, ये अध्यक्ष वहाँ पे थे। और ऑप्शन नंबर ए हो गया। मोतीलाल नेहरू और महात्मा गांधी ये तीनों थे, बट यहाँ पे लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जो है ये सदस्य उनके नहीं थे। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी है बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के चाय के व्यापारिक एकाधिकार को किस एक्ट में समाप्त किया गया? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा सही जवाब, 1833 के चार्टर्ड एक्ट के द्वारा कंपनी ने चाय के, चाय पर जो है व्यापारिक अधिकार को खो दिया था, ठीक है। और इसके साथ जो सारा टोटल जो व्यापारिक अधिकार था वो पूर्णतः मानिए कि समाप्त कर, कर दिया गया था। कंपनी का जो भी काम था वो ब्रिटिश सरकार की ओर से क्या था, तो बस भारत पर केवल शासन करना ही रह गया था 1833 के चार्टर्ड एक्ट के द्वारा, नाम मात्र का कहिए बस शासन करना रह गया था, कुछ स्पेशली उनके हाथ में था नहीं। ब्रिटिश भारत में वायसराय केनिंग ने निम्न में से किस समूह के लिए तूफान में तरंगरोधक शब्द का प्रयोग किया? देखिए, अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति हुआ था, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अंग्रेज ने भारतीय रजवाड़ों के लिए अपना जो मतलब उनका सोच था वो चेंज कर दिया था। विद्रोह के दौरान क्या हुआ था कि भारतीय शासक जो हैं अंग्रेज के साथ काफ़ी ज़्यादा मतलब वफादार थे, लॉयल थे, आपको पता ही होगा। और वे जो हैं भारत का जो विद्रोह है उसे कुचलने में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहे थे। कौन? तो भारतीय, भारत के जो मतलब कुछ शासक लोग थे वही। इसके लिए ना वायसराय लॉर्ड कैनिंग ने कहा था कि इन शासकों ने तूफान में तरंगरोधकों का काम किया, मतलब ये अगर ऐसा नहीं करते तो शायद जो भी विद्रोह वगैरह हो रहा था वो काफ़ी अच्छे से जोर पकड़ता, यानी कि तूफान की तरह आता। मगर उसमें क्या हुआ था, एक ब्रेकर के रूप में काम किया था। कौन? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भारतीय रजवाड़ों के लिए ये शब्द यूज किया गया था, वही ऐसा किए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भारत की रक्षा के लिए किस देश के सैनिक को सैनिक को ब्रिटिश सरकार भारत लेकर आई थी? तो अमेरिका के, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका के सैनिक को लाया गया था भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र को व्यष्टि और समष्टि समझेंगे, अर्थशास्त्र को व्यष्टि और समष्टि में किसने विभाजित किया था यह बताना है। तो देखिए, नॉर्वे देश के, नॉर्वे देश के अर्थशास्त्री जिनका के नाम था Ragnar Frisch, option number C समझेंगे, इन्होंने व्यष्टि और समष्टि को अलग किया था। इसका मतलब हुआ कि माइक्रो और मैक्रो शब्द, माइक्रो और मैक्रो शब्द उन्होंने उनका दिया हुआ है, जिसे आप व्यष्टि और समष्टि के रूप में जानते हैं। ये अगर पूछे कि शब्द कहाँ का है तो ग्रीक का ये शब्द है। कौन सा? व्यष्टि और समष्टि जो है ये ग्रीक का शब्द है, ध्यान रखिएगा। इसका अगर पूछे कि क्या रूप, क्या मतलब उसका मतलब होता है तो सूक्ष्म और वृहत होता है। सूक्ष्म और समष्टि मतलब होता है वृहत रूप इसका होता है। तो रैगनर फ्रिश ने दिया था अर्थशास्त्र के, वे काफ़ी बड़े मतलब अर्थशास्त्री थे नॉर्वे के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो आपको पता ही होगा, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी सही जवाब, न्यायपालिका। यहाँ पे समझना आपको ये है कि मूल अधिकार का जो कहा जाता है ना कि मूल अधिकार का हनन हो रहा है, उस पर सर्वोच्च न्यायालय जो है यानी कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो आर्टिकल जो है बत्तीस के तहत, और अगर हाई कोर्ट के बारे में पूछता है, हाई कोर्ट के बारे में, तो आर्टिकल जो है इसका आपका ये कितना 226 था, 226 के तहत एक्ट जो है 226 इसके तहत आर्टिकल के तहत ये रीट जारी कर सकता है, ठीक है। और न्यायपालिका ही भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है आपको बताना है। देखिए निर्वाचन भाग 15 में है, आपातकालीन जो है 18 से संबंधित उपबंध जो है ये 18 से, और संविधान संशोधन भाग 20 में, और अनुसूचित एवं जनजातीय क्षेत्र जो है ये भाग 10 में है। तो इनमें से क्या है कि सारे यहाँ पे सही मैच किए हुए हैं, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ई नहीं दिया हुआ है, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। ऑप्शन नंबर ई आपको, आपको पता ही होगा, bpsc और Cdpo में आपका ऑप्शन ए भी आएगा, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक, तो ऑप्शन ई यहाँ पे आपको टिक करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक अदालतों की स्थापना बताना है आपको कि पहली बार निम्नलिखित में से किस राज्य में हुई। फ्रेंड्स देखिए, अगर अभी तक आपने प्लेलिस्ट में आकर नहीं देखा है तो आप एक बार ज़रूर आके चेक कर लीजिएगा। काफ़ी सारा practice set जो है वो आपके 67वीं BPSC, Cdpo के लिए Bihar स्पेशल वगैरह काफ़ी कुछ बताया जा चुका है।
देखिए ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा गुजरात में। समझिएगा पहली बार उन्नीस सौ बेरासी में 1982 में गुजरात में लोक अदालत की स्थापना हुई थी। जगह समझ गए गुजरात, कब? तो 1982 अगर पूछे तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पहली बार केंद्र सरकार के विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव कब लाया गया? तो एक डेटा आपको बताया जा रहा है, थोड़ा सा समझिएगा उसके बारे में। देखिए लोकसभा सचिवालय का जो आंकड़ा वगैरह रहता है ना, उसके अकॉर्डिंग ना 27 अविश्वास प्रस्ताव आया था, जिसमें कि 27 में जो है टोटल जो 15 है वो इंदिरा गांधी के खिलाफ आया था, जब वो प्रधानमंत्री थे उनके खिलाफ आया था। ये तो आप समझ गए। अब आपको आपके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग समझना है कि पहला अविश्वास प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू के खिलाफ अगस्त उन्नीस में आया था। अगर मंथ पूछ ले तो अगस्त भी आपको ध्यान रखना है, अगस्त उन्नीस में आया था। अगर पूछे कि वो किसने लाया था, नाम भी आपसे पूछा जा सकता है, तो आपको नाम ध्यान रखना है कि जे बी कृपलानी साहब लाए थे, ये ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ तेरह, उन्नीस सौ तिरसठ अगस्त में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत एवं यूरोपीय संघ का सोलहवां शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में, डेट आपको जान लीजिए 8 मई 2021 को हुआ। तो बताना है आपको कि किस देश की अध्यक्षता में हुआ था, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पुर्तगाल। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी बिल्कुल सही होगा। समझिएगा भारत और यूरोपीय संघ का जो सोलहवां शिखर सम्मेलन है पुर्तगाल में हुआ, पुर्तगाल की, पुर्तगाल की मेजबानी में 8 मई 2021 को हुआ। ठीक है, कोविड जो महामारी है इसके दूसरी लहर जो आया था उसकी वजह से भारत के प्रधानमंत्री की पुर्तगाल की जो यात्रा थी वो, वो मतलब कैंसिल हो गया था और उसे वर्चुअल तरीके से यानी ऑनलाइन जिसे आप कहते हैं उस तरीके से शिखर वार्ता में वे शामिल हुए थे। अगर पूछे कि पंद्रहवां जो शिखर था, अगर आपसे पंद्रहवां शिखर सम्मेलन पूछ लेता है तो आपको ध्यान रखना है कि इसी के डेट के अकॉर्डिंग है 15 जुलाई 2020 को हुआ था। ठीक है, भारत की मेजबानी में वर्चुअल तरीके से संपन्न हुई थी। ध्यान रखिएगा भारत की मेजबानी में हुआ था, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। और सोलहवीं शिखर जो बैठक है भारत और यूरोपीय संघ के बीच जो है 27 सदस्य देशों के शीर्ष नेता उसमें भाग लिए थे। अगर पूछे कितना, तो 27 देश के जो मेन मेन नेता थे वे भाग लिए थे इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य टू प्लस टू वार्ता का आयोजन निम्न में से किस स्थान पर किया गया? तो देखिए नई दिल्ली हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही जवाब। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो पहली है टू प्लस वार्ता, पहली ये ध्यान रखिएगा, पहली टू प्लस टू वार्ता का आयोजन हुआ था दिल्ली में कब? सितंबर 2021 में, सितंबर 2021 में हुआ था। देखिए टू प्लस टू जो वार्ता है ये दो देश के बीच में ना रक्षा और विदेश मंत्रियों के बीच में होता है। और इसके अलावा भी अगर पूछे तो भारत जो है जापान और अमेरिका के साथ, ये भी जान लीजिए, जापान प्लस अमेरिका के साथ, ठीक है, जापान प्लस अमेरिका के साथ टू प्लस टू का वार्ता भारत का होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्ट्रेस रिजॉल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 के तहत ऋण लेने वालों के लिए ऋण की जो सीमा है वो 25 करोड़ से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा, 25 करोड़ से बढ़ाकर 50 करोड़ रुपया कर दिया गया है। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। विकास बैंकिंग, सीमा बैंकिंग और वाणिज्यिक बैंकिंग के कार्य का समन्वय कौन सा बैंकिंग कहलाता है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, यूनिवर्सल बैंकिंग कहलाता है। समझिएगा, अगर पूछे कि यूनिवर्सल बैंकिंग की जो प्रक्रिया है कौन सा बैंक है जो शुरू कर चुका है, तो आप ये भी जान लीजिए आईसीआईसीआई बैंक आपका एक हो जाएगा, दूसरा आपका हो जाएगा आईडीबीआई बैंक, तीसरा आपका है एचडीएफसी बैंक। ये सारे जो हैं वाणिज्यिक बैंक हैं और ये यूनिवर्सल बैंकिंग प्रक्रिया शुरू कर चुके हैं। आइए अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है कि अगस्त 2021 में पुणे स्थित सेना खेल संस्थान का नाम बदलकर क्या रखा गया है? अगस्त 2021 में पुणे में जो खेल ये आ, सेना खेल संस्थान है इसका नाम बदलकर नीरज चोपड़ा स्टेडियम रखा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगर पूछे कि इसकी घोषणा किसने की थी तो भारत के रक्षा मंत्री जिनका के नाम क्या है, राजनाथ सिंह। नाम ध्यान रखेंगे, राजनाथ सिंह ने नीरज चोपड़ा स्टेडियम नाम कर दिया गया है जो कि पुणे में है। कौन सा सेना खेल संस्थान, उसका नाम बदलकर। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत निम्नलिखित में से कब हुई थी बताना है। तो देखिए आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत 27 सितंबर 2021 को हुई थी। ठीक है, कौन किए थे? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किए थे। इसके तहत क्या है, लोगों को डिजिटल हेल्थ आईडी कार्ड बनकर मिलेगा और इसमें जो उसके हेल्थ के बारे में सारा कुछ उसमें दिया रहेगा, सारा रिकॉर्ड समझिए कि उसी में रहेगा एक कार्ड में। वायरस के विकास के लिए किसकी आवश्यकता होती है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जीवित कोशिका की। देखिए वायरस के विकास के लिए जीवित कोशिका की आवश्यकता होती है, ध्यान रखिएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जीव द्रव की खोज किसने की थी? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा डुजार्डिन ने जीव द्रव की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब गेंद जमीन पर उछाली जाती है तब अचानक क्या परिवर्तित होता है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका संवेग। ध्यान रखिएगा, जब बॉल को आप जमीन पर उछालेंगे यानी कि पटकेंगे तो अचानक क्या परिवर्तन, तो इसका जो संवेग है वो परिवर्तित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा हाइड्रोजन का आइसोटोप नहीं है, आपको बताना है।
देखिए हाइड्रोजन में समझिएगा अच्छे से, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं। कौन कौन सा? एक हो जाएगा आपका प्रोटीन, दूसरा है आपका कौन सा? ड्यूटेरियम, और ती, तीसरा हो जाएगा ये ट्रिटियम जो दिया हुआ है, ठीक है। इसे ट्राइट्रियम लिखाता है इस तरह से, ट्राइटीरियम, ट्राई ट्राइटेरियम लिखाता है इस तरह से, ठीक है, थोड़ा सा मिसप्रिंट है। तो ये तीनों जो हैं हाइड्रोजन के क्या हैं? समस्थानिक हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और ये जो आपका क्लोरीन 36 दिया हुआ है, ये आइसोटोप इसका ये नहीं होता है हाइड्रोजन का, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु विखंडन प्रतिक्रिया के दौरान उत्पन्न ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिजली बनाने में। है, ये देखिए वह प्रक्रिया जो मतलब ऐसे कहिए कि जिससे जो भारी नाभिक दो अलग अलग भाग में टूट जाए वो क्या कहलाता है? विखंडन कहलाता है। इसी जो प्रक्रिया होता है इसी के आधार पर परमाणु रिएक्टर और या कहिए कि परमाणु भट्टी जो होता है ये बन जाता है, ये मतलब बनाई जाती है और ये क्या करती है तो ये बिजली बनाने में उपयोग मतलब फ़ायदा करती है, नहीं विद्युत ऊर्जा का ये उत्पादन करती है, ऐसे समझिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन महामारी और समस्थानिक दोनों प्रकार की बीमारी है बताना है। देखिए हैजा जो है, हैजा के बैक्टीरिया व्यक्ति नॉर्मल किसी भी इंसान में ना जो खराब खाना होता है जिसे आप दूषित भोजन कहते हैं, वो खाने से या फिर पानी पीने के मतलब क्रम में ये माध्यम से हो सकता है, ध्यान रखिएगा हैजा, ऑप्शन नंबर बी। तो महामारी और समस्थानिक दोनों प्रकार की बीमारी कौन सी है? तो हैजा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पौधे द्वारा किस प्रकार की प्रकाश सबसे ज़्यादा अवशोषित होती है? तो देखिए पौधे जो हैं प्रकाश संश्लेषण में नॉर्मली कुछ ही रंग का प्रयोग करते हैं। लाल और जो नीला रंग है ये सबसे ज़्यादा, लाल और जो नीला है ऑप्शन नंबर आपका ए सबसे ज़्यादा, और जो आपका एक और कौन सा आप देखिए लाल नीला और एक होता है हरा रंग, हरा रंग जो है ये नहीं के बराबर, मतलब कहिए कि ये मतलब संश्लेषण नहीं के बराबर करता है। तो लाल एवं नीला यहाँ पे हो जाएगा सबसे ज़्यादा अवशोषित करती है पौधे, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पे सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि कोई व्यक्ति अपने भोजन में दूध, अंडे, ब्रेड का ही सेवन करे तो वो कौन सा रोग से ग्रसित होगा? दूध, अंडे और ब्रेड का ही सेवन करे दिया हुआ है, समझिएगा, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा स्कर्वी रोग से वो ग्रसित होंगे। यदि कोई व्यक्ति स्कर्वी रोग, स्कर्वी रोग से ग्रसित हो जाता है तो उसका रीज़न आप समझ लीजिए कि उसे विटामिन सी की उसमें कमी आ जाती है, और आपको पता ही होगा विटामिन सी में जैसे खट्टे फल, मिर्च, आंवला वगैरह ये सारे आते हैं, पाए जाते हैं। मेंडल की आनुवांशिकता सिद्धांत किस पर आधारित है बताना है।
ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, लैंगिक जनन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के शीर्ष चार लौह अयस्क उत्पादक देशों का निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम है? आप चाहें, अगर आपको ज़्यादा टाइम चाहिए होगा तो वीडियो को ज़रूर रोक लीजिएगा। देखिए सबसे पहले हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे चीन, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील और भारत। चीन, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, भारत जो हैं ये टॉप फोर कंट्री हैं जो लौह अयस्क उत्पादक देश हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनसंख्या घनत्व के दृष्टिकोण से प्रथम तीन राज्य कौन सा विकल्प जो है वो सही दिया हुआ है? तो ऑप्शन नंबर देखिए यहाँ पे bihar का तो आपको पता होना चाहिए, ग्यारह सौ छः व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। पश्चिम बंगाल का जो आपका है ये एक हज़ार उनतीस है और उत्तर प्रदेश आपके लिए है, अगर आपको जवाब पता हो तो आप उत्तर प्रदेश का बताइएगा कि जो जनसंख्या घनत्व है वो कितना है। तो ऑप्शन नंबर वैसे आपका कौन सा यहाँ पे सही हो जाएगा, सी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, bihar, पश्चिम बंगाल। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए तीसरे नंबर पे आपका ये केरल आता है, ठीक है, फिर से बता दिया जा रहा है, समझिएगा। सबसे पहला हो जाएगा आपका bihar जो कि ग्यारह सौ छः व्यक्ति पर किलोमीटर है। सेकेंड नंबर पे आपका है पश्चिम बंगाल जिसका कि एक हज़ार उनतीस है। तीसरे नंबर पे आपका हो जाएगा केरल। अगर चौथा नंबर पूछता है तो आपका हो जाएगा उत्तर प्रदेश, और अगर पांचवा नंबर पे पूछ लेता है तो हरियाणा आपको ध्यान रखना है, ठीक है। bihar, पश्चिम बंगाल, केरल, उत्तर प्रदेश और हरियाणा जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से टॉप फाइव स्टेट हैं भारत के। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कथन राजमार्गों के संबंध में बताना है आपको कि सही है। तो देखिए राष्ट्रीय राजमार्ग का जो कुल सड़क मार्ग की लंबाई का मात्र 10 परसेंट दिया हुआ है, तो सबसे पहले समझ लीजिए कि ये गलत है। कितना परसेंट है? तो बस दो परसेंट है, समझेंगे। राष्ट्रीय राजमार्ग की सर्वाधिक लंबाई यहाँ से आपसे पूछा ना उत्तर प्रदेश में, तो यह भी आपका बिल्कुल गलत है। तो अब सवाल आता है कहाँ पर है, तो आपका ये महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा है, ठीक है। महाराष्ट्र में अगर पूछे कितना है तो सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार सात सौ सत्तावन किलोमीटर है महाराष्ट्र का, ठीक है। इसके बाद उत्तर प्रदेश आता है। उत्तर प्रदेश में अगर पूछे कितना है, ग्यारह हज़ार सात सौ सैंतीस। अगर आपको जवाब पता हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता हो तो आप स्क्रीनशॉट इसका ज़रूर ले लीजिएगा। फिर उसके बाद आता है राजस्थान का संख, ये तो राजस्थान का अगर पूछे कितना है तो ऐसे समझ लीजिए बहुत ही ईजी है, बस चार को आपको नाइन डाल देना है, बस हो गया।
उसके बाद देखिए जैसे सर्वाधिक लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच टू दिया हुआ है तो ये आपका गलत हो जाएगा, एन एच फोर्टी फोर है, ये आपको ध्यान रखना है। एन एच फोर्टी फोर सबसे ज़्यादा लंबी राष्ट्रीय राजमार्ग है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सही जवाब, आपने देखा ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। क्या स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जो है ये उन्नीस सौ इक्यावन में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई उन्नीस हज़ार नौ सौ किलोमीटर थी, ये आपका सही है। बाद बाकी आपने देखा दस परसेंट नहीं, यहाँ पे दो परसेंट है। फिर युद्ध उत्तर प्रदेश नहीं होकर यहाँ पर महाराष्ट्र हो जाएगा, एन एच टू ना होकर के एन एच फोर्टी फोर आपका यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, आइए देखते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन। बताना है कि पृथ्वी की सतह पर, सतह में जो उपस्थित तत्व निम्न क्रम में है, कौन सा क्रम सही है आपको बताना है। चाहे तो वीडियो को यहाँ भी आप रोक लीजिएगा, आपको जवाब यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है। ऑक्सीजन सबसे पहले समझ लीजिए, ऑक्सीजन जो है ये छियालीस दशमलव सात एक परसेंट है, forty six point seven one percent है। फिर आपका सिलिकॉन, सिलिकॉन हो जाएगा twenty seven point six nine यानी कि सत्ताईस दशमलव छः नौ परसेंट है। और एल्युमिनियम की अगर बात करेंगे तो एट पॉइंट जीरो सेवन यानी कि आठ दशमलव जीरो सात परसेंट है। हाइड्रोजन और जो नाइट्रोजन है वो नहीं के बराबर में होता है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे ई हो जाएगा, ई नहीं हो जाएगा फ्रेंड्स, माफ़ करिएगा, यहाँ पे आपका बी हो जाएगा सही जवाब। ठीक है, ऑक्सीजन छियालीस परसेंट, सिलिकॉन सत्ताईस परसेंट और एल्यूमिनियम आठ परसेंट है। तो फ्रेंड्स अभी आपने सड़सठवीं bpsc और Cdpo के लिए टॉप थर्टी क्वेश्चन देखा। आशा करता हूँ आपको क्वेश्चन अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। 67th bpsc Cdpo के लिए काफ़ी सारा practice set अपलोड किया जा चुका है। अगर अभी तक आपने उसे नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में और नीचे डिस्क्रिप्शन में आप एक बार चेक कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स बने रहिए ABC ACADEMY के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक्स।